Hello Dosto, आप सब लोगों का अपने YouTube channel tannu di tech में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप e challan kaise bhar sakte hain। जी हां दोस्तों, अगर आपको किसी डिपार्टमेंट को किसी चीज़ की फ़ीस पे करनी है और वो कह रहे हैं कि आपको e challan के थ्रू भरनी है, तो आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि आपको e challan kaise bharna होता है, कैसे आपको एक e challan का फॉर्मेट बनाना होता है, कैसे आपको e challan के पोर्टल पर अपना अकाउंट बनाना होता है और किस तरह से आपको पेमेंट करनी होती है। पूरा process मैं आपको करके दिखाने वाला हूं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं आज आपको जो पेमेंट करके दिखाऊंगा वो मैं एक Duplicate marksheet niklvane ke liye payment करूंगा। यानी कि दोस्तों एक स्टूडेंट की 10th ki marksheet खो गई है और उसकी 10th ki marksheet दोबारा से निकलवानी है, तो दोबारा से marksheet niklvane ke liye जो फीस पे करनी होती है दोस्तों, वन फिफ्टी रुपीज़ की फ़ीस पे करनी है। तो वो जो रामनगर नैनीताल बोर्ड है दोस्तों, वहाँ पे पे करनी होती है, तो वो e challan के थ्रू भरनी है। तो challan अब यहाँ पे बनाने वाले हैं और उसे पे करेंगे, तो आपको दिखाने वाले हैं पूरा process करके। तो दोस्तों video को लास्ट तक जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को subscribe कर देना और video को लाइक कर देना, साथ ही साथ bell icon को प्रेस भी कर लेना ताकि हर video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आ जाना है अपने ब्राउजर में। ब्राउजर में आने के बाद आप यहाँ पे टाइप करना है e challan I F M S, ये टाइप करके आप सर्च कर देंगे। जब आप सर्च करेंगे सबसे ऊपर ही आपको वेबसाइट मिल जाती है e challan login I F M S, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा। अगर आप दोस्तों पहली बार इस पे विजिट कर रहे हैं तो आपको क्रिएट e challan यूजर पर क्लिक करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे अपना अकाउंट बनाना होता है। तो मैं आपको बता दूं आपको अकाउंट कैसे बनाना है। आपके सामने कुछ इस तरह का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसमें आपको यहाँ पे दोस्तों इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम, मिडल नेम होगा तो आप यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस लाइन वन डालनी है, एड्रेस लाइन टू, यानी कि आप अपना कंप्लीट एड्रेस दोनों में डाल देंगे। यहाँ पे आप अपनी सिटी या डिस्ट्रिक्ट डालेंगे। यहाँ पे आपकी स्टेट ये सिलेक्ट है, आप यहाँ से कोई और सी स्टेट भी अपनी सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपकी कोई और सी स्टेट है। पिन कोड यहाँ पे आप अपना डालेंगे, यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर, यहाँ पे आप अपना mobile number, PAN number, GST number अगर आपके पास है तो डाल देंगे, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। आधार कार्ड नंबर आप अपना यहाँ पे डाल देंगे, ईमेल आईडी यहाँ पे आप अपनी डालेंगे। आप यहाँ से गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड की जाएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालनी है। इसमें दोस्तों जो ओटीपी आती है वो अल्फ़ाबेटिकल आती है, यानी कि इसमें नंबर भी होते हैं, अल्फ़ाबेट भी होते हैं, तो आपको सही से ध्यान से डालनी है। ओटीपी डालने के बाद आप वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाना है। यहाँ पे आपको कोई भी एक पासवर्ड बना लेना है और दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों में सेम पासवर्ड डालना है। नीचे भी आप वही पासवर्ड डाल देंगे जो आप ऊपर डाला है आपने, और अपना पासवर्ड आप क्रिएट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे कैप्चा कोड डाल देंगे। कैप्चा कोड डालने के बाद आप स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे।
अब आपका ये देख देख सकते हैं यहाँ पे your registration for e challan Uttarakhand has been registered with, ये आपका यूज़र आईडी है दोस्तों, यानी कि जो हमने क्रिएट किया है ये आप यहाँ हमारे हमारे यहाँ पे user आईडी आ गई है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो आपका आधार कार्ड होता है वही आपकी यूज़र आईडी होती है और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया है वो आपका पासवर्ड होता है। तो अब हम यहाँ से इसे दोस्तों यहाँ से हटा देते हैं। यहाँ से आपको कट करने का ऑप्शन मिल जाता है, नीचे आप इस पर क्लिक कर देंगे। अब आपको उसी यूज़र आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है दोस्तों। जो आपके पास यूज़र आईडी आई थी वो आप यहाँ पे डालेंगे, पासवर्ड आप यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे ये कैप्चा कोड डालेंगे। इसके बाद आप साइन इन पर क्लिक कर देंगे। जब आप साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपकी आईडी यहाँ पे लॉगिन हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी आईडी लॉगिन हो गई है दोस्तों। यहाँ से आप चेंज पासवर्ड कर सकते हैं, यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल देख सकते हैं, यहाँ से आप e-Challan भरेंगे और यहाँ से e-Challan की हिस्ट्री आप देख सकते हैं अगर आपने कोई पहले से Chalan भर रखा है तो हम e-Challan भरना बता, आपको दोस्तों बताते हैं कि कैसे आपको भरना है। यहाँ से आप e-Challan एंट्री पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ से डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है। दोस्तों ध्यान रखना है आपको जिस डिपार्टमेंट में आपको पेमेंट करनी है उस डिपार्टमेंट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों हमारा यहाँ पे सेकंड ये डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन है दोस्तों, हमें यहाँ हमें यहाँ पे 10th की marksheet niklvane ke liye दोस्तों फीस पे करनी है क्योंकि हमें Duplicate marksheet निकाले निकलवानी है, तो इसलिए हम डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन सेलेक्ट कर रहे हैं। अब आपको दोस्तों यहाँ से इसमें related office for which challan to is to deposit, आप किसे ये डिपॉजिट करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, कौन सा ऑफिस है दोस्तों। तो जैसे कि यहाँ पे हमारा यहाँ पे दोस्तों ये है secretary secondary education board Ramnagar, तो हम यहाँ पे इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको सर्विस सेलेक्ट करनी है, आपको किस सर्विस के लिए ये पे करना है, यानी कि जो आप Chalan पे कर रहे हैं वो क्या सर्विस है दोस्तों। यहाँ पे तो हमारा दोस्तों हमें marksheet निकलवानी है तो हमारा education sport art and culture में आता है, क्योंकि दोस्तों इसमें एजुकेशन है तो ये एजुकेशन में आएगा और ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जब आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको इसमें सेलेक्ट करना है दोस्तों। अब अब यहाँ पे दोस्तों सर्विस आपको सेलेक्ट करनी होती है। आपको ये ध्यान रखना है कि आप किस सर्विस के लिए पे कर रहे हैं, वो सर्विस आपको यहाँ से ध्यान में रखते हुए दोस्तों वो सिलेक्ट करनी है। दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं कि हमें चार्ज परीक्षा बोर्ड सेलेक्ट करनी है क्योंकि हम 10th की Duplicate marksheet निकलवा रहे हैं, तो इसके लिए हम ये वाली यहाँ पे पे करेंगे। यहाँ पे हम यहाँ पे अमाउंट डालेंगे, जितना अमाउंट हमें पे करना है वो अमाउंट हम यहाँ पे डालेंगे। इसे हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ऐड सर्विस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये हमारे यहाँ पे इधर आ गई है और यहाँ से ये वन फिफ्टी रुपीज़ चार्ज भी लिखा हुआ आ गया है। अब आपको क्या करना है, अगर आपको रिमूव करना है तो आप यहाँ से इसे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से रिमूव पर क्लिक करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। और आपको कुछ और ऐड करना है तो आपको इसी तरह से यहाँ पे अमाउंट डालना है, यहाँ से आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ऐड सर्विस पर क्लिक कर देंगे तो ये आपका ऐड हो जाएगा। अब हम यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ से दोस्तों आप नेम देखना है, आपको नेम ये जो आपका डिपॉजिटर नेम है दोस्तों वो आपको ये रखना है या आपको चेंज करना है तो आप यहाँ से चेंज पर क्लिक करेंगे।
जैसे कि हमें भी दोस्तों ये चेंज करना है तो हम यहाँ से डिपॉजिटर नेम डालेंगे, यहाँ से हम नेम डाल देंगे। ये हमारा जो दोस्तों जिस नाम से हमें Chalan बनाना है वो नेम हम यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे आपको डिपॉजिटर का एड्रेस डालना है, डिपॉजिटर का एड्रेस आप यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे आपको डिपॉजिटर का मोबाइल नंबर डालना है, वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे जो रजिस्टर है। यहाँ पे आपको पर्पज़ लिखना है, किस पर्पज़ के लिए आप फीस पे कर रहे हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ for duplicate high school marksheet. आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि मैंने लिख दिया for duplicate high marksheet, यानी कि डुप्लीकेट हाई स्कूल की marksheet के लिए हम यहाँ पे फीस पे कर रहे हैं। तो इसके ये डालने के बाद दोस्तों हम यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे ये हमारा Chalan बन गया है। यहाँ से आपको आपको सारी चीज़ें देख लेनी है दोस्तों, क्या क्या इसमें आपका आ रहा है। यहाँ पे Chalan नंबर है, Chalan डेट आपकी आ रही है, अमाउंट फिगर कितना है वो यहाँ पे आ रहा है, सारी डिटेल आपको यहाँ पे इसमें मिल जाएगी दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हैं एड्रेस आपका आ रहा है, नेम आ रहा है, आपका जो आपका पर्पस डाला है for duplicate high school marksheet वो भी यहाँ पे आ रहा है। जो जो आपने सेलेक्ट किया है वो सभी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आपको दोस्तों इसे पे करने के लिए क्या करना है, click here to proceed to the bank, इस पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप अपनी डिटेल एक बार कंफर्म करेंगे और फिर से आप यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ से दोस्तों आप किससे पे करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू दोस्तों अगर आप करना चाहते हैं तो Sbi net banking का आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा। अगर आपका अदर बैंक है तो आपका छः रुपये का चार्ज आपका बैंक की तरफ से लगेगा। और दोस्तों अगर आप ब्रांच में जाना चाहते हैं तो आप यहाँ से क्लिक here पे क्लिक करके इसे प्रिंट कर सकते हैं और आपको ये बैंक में जाके भरना होता है। अगर आपको N E F T R T G S करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ एस बी आई की नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो हम यहाँ से क्लिक here पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ से अपना यूज़र नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और यहाँ से लॉगिन करेंगे आईडी को। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी आईडी यहाँ पे लॉगिन हो गई है। यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों, हमारी ब्रांच का नेम आ रहा है, अकाउंट टाइप आ रहा है, अकाउंट नंबर आ गया है, यहाँ पे रेफरेंस नंबर आ गया है, टोटल अमाउंट ये आ गया है, डिपॉजिटर नेम आ गया है। आपको पेमेंट डिटेल मिल जाती है दोस्तों, रेफरेंस नंबर आपको ये दिख जाएगा, ये रेफरेंस नंबर है, टोटल अमाउंट आपका आ जाएगा, डिपॉजिटर नेम आ जाएगा, हेड कोड आ जाएगा, हेड आईडी treasury आ गया है, अमाउंट इन वर्ड दोस्तों यहाँ पे वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे आ गया है। इसके बाद हम कन्फर्म पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका यहाँ पे डेबिट अकाउंट डिटेल यहाँ पे सारी आ गई है। इसके बाद आप एक बार फिर से कंफर्म पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से एंटर हाई सिक्योरिटी पासवर्ड आप यहाँ पे डालेंगे, जो आपके मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा वो ओटीपी हम यहाँ पे डालेंगे। तो दोस्तों वो ओटीपी हम अपने मोबाइल नंबर पर देख लेते हैं और हम यहाँ पे डाल देंगे। एट डिजिट की वो आपके नंबर पर सेंड की जाएगी। ये डालने के बाद हम यहाँ से कन्फर्म पर क्लिक करेंगे। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं your payment was successful, account detail यहाँ पे आ गया है, रेफरेंस नंबर आ गया है दोस्तों, डेबिट अकाउंट नंबर आ गया है, रेफरेंस नंबर यहाँ पे आपको मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आपका अमाउंट इन वर्ड में आ गया, स्टेटस आपका यहाँ पे दिखा रहा है कंप्लीट सक्सेसफुली, डेबिट ब्रांच आपकी दिखा रहा है दोस्तों, और यहाँ पे आपका डेट एंड टाइम भी यहाँ पे आपका शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो दोस्तों treasury का यानी कि जो आपने यहाँ पे Chalan भरा है वो आपका कम्प्लीटली सक्सेसफुली हो गया है।
अब हमें क्या करना है दोस्तों, हम यहाँ से अपनी उसी वेबसाइट पर जाते हैं। यहाँ आपको आ जाना है वापस यहीं से इसी वेबसाइट पर। यहाँ अब आपको क्या करना है, यहाँ से e-challan हिस्ट्री पर क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जैसे कि दोस्तों यहाँ पे एक पेमेंट अभी यहाँ पे किया है for duplicate high school marksheet के लिए हमने पेमेंट किया था दोस्तों, यहाँ पे कंप्लीट सक्सेसफुली हो गया है। अब आपको इसे यहाँ से प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के लिए आप यहाँ से प्रिंट Chalan पर क्लिक करेंगे। ये आपके सामने यहाँ पे आ गया है, देख सकते हैं आप e-challan आपका यहाँ पे आ गया है। और दोस्तों 10th की Duplicate marksheet niklvane ke liye आपको क्या-क्या जरूरत पड़ती है वो सब मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में जरूर बताऊंगा। अगर आप दोस्तों आप भी 10th की marksheet निकलवाना चाहते हैं तो मैं नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस आपको बताऊंगा कि आपको कैसे निकलवानी है। तो आप दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों आपको इसे प्रिंट कर लेने हैं और ये Chalan ही आपका वहाँ पर जाएगा बोर्ड में। तो आपका Chalan इस तरह से यहाँ से सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। इसी तरह से आपको भी अपना Chalan दोस्तों पे करना है। अगर आपको किसी भी डिपार्टमेंट के लिए Chalan को पे करना चाहते हैं e-challan के थ्रू आप इस तरह से पे कर पाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, काफ़ी आपके बेनिफिशियल होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। साथ ही साथ bell icon को प्रेस भी कर लेना दोस्तों, क्योंकि दोस्तों 10th की Duplicate marksheet के रिलेटेड मेरे चैनल पर वीडियोज़ आने वाली है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।